भाईया BS6 बाईक का प्रोडियोशन बनेगा, बन जाएगा, मुझे तो इधर पता चला, पुलिस चलान भी काट लिया है आपको छे मैंहे तक मिलता था, यहां बहुत सारी लोगों का यह कहना है, कि जो BS6 बाईक है उनमें प्रोडियोशन साठिपिकट लगता ही नहीं है, यह जो है प्रोडियोशन मुक्त है, तो दोस्तो क्या उनका कहना सही है। दोस्तों इनके बारे में हम details में बताने वाले हैं कि BS6 जो bike है इनका pollution certificate बनेगा या नहीं बनेगा दोस्तों बहुत सारी लोगों का यही कहिना है कि BS6 में तो pollution certificate लगता ही नहीं है जो MP1 की official website है दोस्तों उसमें भी कुछ mention नहीं किया गया है कुछ clear नहीं किया गया है BS6 जो bike है इनमें pollution की आविसकता होती है न होती है तो दोस्तों इसी के बारे में details में बताने वाले हैं क्योंकि दोस्तों एक दिन मेरे friend का phone आता है और उन्होंने BS6 bike purchase कर रखा है दोस्तों उन्हें traffic police द्वारा रोका जाता है तो दोस्तों उससे pollution certificate मांगा जाता है तो मेरे friend का कहिना है दोस्तों कि BS6 bike है मेरे पास इसमें pollution certificate नहीं लगता है जब उन्होंने ये कहा तो दोस्तों traffic police द्वारा उनका चलान काटा गया दोस्तों अगर आपको check करना है कि आपके bike का pollution certificate है या expire हो गया है तो दोस्तों आप check कैसे करेंगे तो इस video की description में आपको link मिल जाएगा website का वहाँ जाके आप open करके दोस्तों अपना bike का number और जो चेचिस number होता है दोस्तों उसका 5 digit आपको डाल के वहाँ से check कर लेनी है कि आपका जो bike का pollution certificate है वो अभी valid है या expire हो गया है जाये दोस्तों वीडियो की description में आपको link मिल जाएगी वहाँ जाके आप check कर सकते हैं आपके bike का pollution certificate है या expire हो गया है तो दोस्तों हम अपने friend के साथ अभी जाने वाले है PUC Center जहां पकी pollution certificate बनने वाला है तो दोस्तों सारा कुछ वहीं जाके clear होने वाला है तो हम लोग घर से निकल चुके हैं यह है BS6 bike Splendor Plus में friend का यह bike है दोस्तों इसे लेके चलना है हम लोग को PUC Center क्यूंकि यह bike लेने से हम लोग का हो गया लगभक 8-9 महने हो गया है बहुत सारा confusion में थे कि BS6 bike का जो pollution certificate होता है दोस्तों वो नहीं बनता है तो हम लोग चलते हैं PUC Center वहाँ जाके clear होने वाला है कि BS6 bike का pollution certificate बनता है या नहीं चलिए वहाँ जाके सब कुछ clear होने वाला है आप लोग से request है वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो useful लगे तो वीडियो को like किजिएगा चैनल में नहें चैनल को subscribe किजिएगा तो फाइनली पेंड बहु जदा चक्कर लगाने के बाद पूसी अंटर मिल गया है घाज केंड हम लोग को मिल गया है अब जाते हैं वहां से अंदर वाँ जाके पूस्ते हैं कि bs6 Denk का уз se साथिपिकैड दोस्तों यह है धुवक्रि के अद्र आ चुके हैं तो फेंड अंदर चलते हैं वहां जाके कि पता करते हैं कि इसका भी एक सिक्स बाइक का प्यू सी बनता है या नहीं एक फ्यू मॉमेंट्स लेट एक सिक्स बाइक का बनता है अ है नो दस में न बन जाएगा हमसे आरसी बुक लिया गया और आरसी बुक भया लेके गए हैं अंदर में वहां काम चल रहा है और कितना टाइम लगता है प्यू सी साटिपिकर बनने में वो देखते हैं और क्या-क्या जाज होता है चलिए वीडियो पे आप लोग कंट्निव बने रहे हैं में अपने चारो जूमार कि ओरौक पारो विंदा अगातों कि जैए एक खूर आपकर अटो अगातों कि खर्वाब अचार आपकर अगातों कि जैए की उिसवार रब हाई पारो फार कि जैए नचे टूले खालो जैए के अधा गाप फारो फाइनली फ्रेंड जो प्यूसी है दोस्तो पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल साथी पिकट है दोस्तो वो मेरा बन चुका है दोस्तो इसे बनाने में आपको 50-60 रुपे के बीच में आपको खर्च आने वाला है इसमें आपको चेक क्या-क्या होने वाला है दोस्तो इसमें चेक ह वेल से दोस्तों सब जाहाच होने वाला है दोस्तों इस तरह से आपका प्यूशी सेंटर में आकर आकर be a6 तो değer उसका भी आपका बन जाता है दोस्तों बहुत दिनों से UNFIR का ना ऑपको प्योंट के बना लीए अप को अब सीकु Разरा और फोल आ यह को likewise मिलते हैं वो नए वीडियो